कि एक्स वाइफ्रेंड के साथ में दोस्ती इसके बारे में बात्चीत करते हैं मेरे नमें दॉक्टर दीपक करेकर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा यह संद मुख्य तक यह हूं महाराष्ट्य में मुंबई पुने अकुलाईयां प्रैक्टिस करता हूं कि दिन पहले मुझे फोन आया और उसमें लड़का जो बात्चीत कर रहा था तो बहुती इमोशनल बहुती नर्वस डिप्रेस्ट और बहुती अपसेट और उसका प्राब्लेम यह था कि उसकी गल्फ्रेंड है और गल्फ्रेंड है तो अभी उसके साथ में इन्वाल हो चुक देखिए यह तो एक प्राब्लेम हुआ तो एक पेशेंट है ऐसे तो काफी सारे लोग है काफी सारे बच्चे है मतला भी तो आशकल तो ऐसा है कि गल्फ्रेंड बाइफ्रेंड एक्दम कॉमा हो चुका है नॉर्मल है उल्टा नहीं रहा गल्फ्रेंड नहीं रही तो बोलत जहाँ उपनली बात्चीत होते रहती है कहीं भी कौन सा भी ग्रूप ज्वाइन कर लेते हैं चैटिंग का ग्रूप है और उसमें फिर दोस्ती हो जाती है और यह उमर ऐसी है कि 15 वाइश से लेके 25 तक कि कहीं भी फटाक से इनमाल हो जाते है क्य होता है की हरमोनल चांजस बहुत ज्यादा होते है Спिर नेचर चुप्चाव में इस् होते है नेचर रहना अंदर से इतना ज्यादा मतलब एनरजी बहर लाता है और चुप्चाव करना discipline रखना जरूरी होता है और माबाप काई कि discipline नहीं ना माबाप का control नहीं है तो बच्चे भैकने में कोई time लगता नहीं तो इसलिए फिर क्या हो रहा है अभी आशकल पर freedom बहुत है और उसमें फिर boyfriend girlfriend to comment चल रहा है अभी इसमें काफी सारे लड़के आते है लड़के आती है और उमको यह issue है और उसमें परेशान है बहुत इसको बात करना हूं तो उसका यह issue है कि वह जो girlfriend के साथ में मैं continue करूं की नहीं करूं तो मैं आप यह सवाल ही क्यों करें तो नहीं बोले मैं बहुत इन्माल हो चुका हूं पिर अभी क्या प्रॉब्लम है वो नहीं बोले ऐसा है कि मुझे अभी पी डाउट आता है आपको और आप बोल रहे हैं कि नहीं कंटिन्यू करना है आपने लड़की को पूछा किया कि आपका उसके साथ में रिलेशन्शिप है क्या त मतलब वो खुद ही बोल रही कि मैं कभी-कभी बात करते हूं पता नहीं और एक्चुली रियलिटी में क्या है तो फिर ऐसे कंटिशन में आप कहां तक और किती जिन तक उसके साथ में कंटिन्यू कर सकते हैं क्योंकि यह आपको लंबे समय का देखना है क्योंकि वो जो लड अनिनी मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि मुझे है आगे जाए यह लड़की के साथ में शादी करने की इच्छ था एंपने कभी पूछा लड़की को क्या आपकी रिलीशनशिप चाल है क्यां एक्स बाइफ्रेंड के साथ में कभी-कभी बात करते हूंा इसकी Осब समय नहीं क् आप सोचे रहे कि मैं उसके साथ में मेरी जिन्दगी पिता हूं अभी से आपको डाउट है वो भी बोलते कि कभी-कभी मैं करते हूं अगर मैं इतनी इन्वाल नहीं हो चक्यों क्यों कर रहे आप वाई फिर उसने भी बोला कि हां उसको भी थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है क सब्सक्राइब करेंने तो कि चुक्तर क्यों कि गैसा इसी दningen आम चाहिव आफ से बाहर आ रहे है उबल उबल के और उसमे बिधी आपको बहुत एक्ट्रेक्शन को सिक्स के तरफ है और इसलिए आप एक्ट्रेक्ट हो तो ये जादा बचने येना भपने भाउनिक ये जादा क्था नहीं है तो इसमें आपको बेहतरिन यह है कि आपने दूर रहना चाहिए, इसमें नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि आपको अभी से दिख रहा है, और आपको यह चलता हूँगा, कि ने ठीक है, चलता है मुझे, कि उसने पहले बाइफ्रेंग के साथ में भी बात किया तो चलता है, न कि आपको कंटिन्यू करना है, तो फिटीक है, और आपको फिर यह देखना पड़ेंगा, कि वो उसके पहले बाइफ्रेंग के साथ में अभी भी फ्रेंड्शिप है क्या, कितनी इन्वाल है, वो उसको छोड़ने को तयार है क्या, और आपके साथ में वो जिंदगी बरहने क जाते हैं, और आपके साथ में रिलिशेंशिप नहीं किया है, तो आप बहुत ही जादा उसक है, और इसमें फिर बहुत बड़ी गल्दी हो सकती है, क्या होता है कि शादी के बाद में यह जो अभी के दिन है, नरम-घरम, वो सब निकल जाते है, और बाद में फिर असल जाते हैं, वहीं स्टॉप करना चाहिए, आगे नहीं बढ़ना चाहिए, लोग बोलते हैं, शादी के बाद में एक दूसरे को समझ लेंगे, शादी के बाद में फिर ठीक कर लेंगे, लड़की बोलती है, मुझे उसके उपर प्यार है, मालूम है कि वह बहुत सिग्रेट प हो गई है, पहले से ही वह कहिना के इनवाल हो चुकी है, उसमें पहले बाद में को छोड़ा नहीं है, आपको डाउट है, क्यों करना है, काई के लिए करना सबी है, तो यह आप देखते हैं, तो फिर आपका जिवन आगे चलके अच्छा हो जाएंगा, इससे अच्छा लोग सबीरा काई है, पुलते हैं कि आपको गल्फरिंड नहीं तो वह लोगों नहीं बोलना चीए, या हम बेलकुल बहुत आगे बढ़ चुके है, या बहुत ही फ्रंट है, तो फिर इसके लिए लड़की चाहिए, या लड़के घुआने के लिए चाहिए, बताने के लिए चाह जो भी कादा वो करना पुड़ेगा और पिर आपको रहणा बड़ेगा ने बुले मेरे से रहा नहीं जाता उना भर भर अब भी खतम होगा किससा अपने ली आपको आगे चलके फायदा नहींगा आगे चलके बहुत प्रब्लम आजाएंगा तो इसे प्रब्लम पहुत लोगों को है काफी सारे लोग इन्वाल हो चुके है उनको छोड़ाने जाता और होता क्या है कि emotional involvement ठीक है काफी लोगों का physical involvement भी हो चुका है और जब physical relationship होती है तो छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो तो इतना पक्का brain pattern बन जाता है एक बार physical relationship हो गई छोड़ना है मुश्किल हो जाता है और फिर उसमें फिर उस लड़का दिखेंगा ना जात दिखते ना पाद दिखते ना धर्मा दिखता है कुछ नहीं होता है क्योंकि वो जो हर्मोन से वो इतने तक्लिफ द्वाले कारेक्रम है इतने पक्के brain pattern जाते है कि कुछ भी होता नहीं है कुछ भी सम्भव हैता नहीं तो यह ऐसा involvement होने के पह इसलिए फ्लट करने के पहले ही देख लो कि हमको काना तक जाने का है और जो पहले जानकरी करके जो भी कुछ करना है वो करने का है यह आपको अच्छा लगा तो जरूर सभी boys and girls share करो ताकि उनके life में बहुत बड़ा फरक पढ़ जाएंगा और वो अपने life के उपर focus कर सकें अना कि फल्ट बातों के उपर thank you very much